आजकर बार बालाओं का अनृत्ति किसी भी कारिक्रम में फैसन बन गया है ऐसा ही कुछ नजाला देखने को सामने आया भागलपूर के हसंगंज मंदिर निर्मान कारिक्रम के दुरान जैसे ही मंदिर निर्मान कारिक्रम का उद्गाटन हुआ वैसे ही तालियों की गलगलाट सुरू ही और जैसे राद बीटती गई वैसे होसे समारंगीन होने लगी एक एकर बार बलाओं का ताता लगना सुरू हो गया एक से एक असलील गीतों की प्रस्तुती सुरू हुई लोग राद भर मजे लेते दिखे लोग यह भूल गए कि यह एक मंदिर परिसर भी है जहां मंदिर निर्मान को लेकर कारिक्रम कराया जा रहा है एक तरब जहां कारिक्रम काउद खाटन भागलपूर सानसद युवा समास सेवी बिजय यादव डॉक्टर एनके यादव ने किया वहीं दोसरी और समापन बार बालाओं के असलील गीतों से हुआ कारिक्रम कुदरान महसूर लोगायक सुनील चैला बिहारी ने भी एक से बढ़कर एक प्रस्तुति दी लोगों ने बार बालाओं के असली नित्यका जम कर लुप उठाया झालाओं के यादग मेंचा करते हैं ओए हुआ हुआ है आपो झालाओं का लिए हुआ है हुआ हुआ है खालाओं का ओपगाव Сब्सक्राँ विया है इनटे जिए बिए लिए थाओ प्रम सबर्पाराओं चैलाओं किया हुआ है यार है, क्गर weasley कि एंड़ कि एंग बार शौश लौट य को एंग सेंग आवआ पंग, क्व assumptions.... गारा लगाएदे कर गारा लगाएदे जह भाए बापा था मैं बोलू भाया रा मेरा तरा मेरा मसी तरा बाबा हो बी राज जारी कंभल में खेले रही है तूपए रही है तूपए रही है तूपए रही है जार भागलपूर में इस वर्स समय पर 12 नहीं होने करन धान का च्छादन कम हुआ है विशेसकर परसिद कतरनी धान की खेती इस वर्स कम हुई है साथी साथ अब इसके उत्पादन पर भी किसानों में संसे बरकरार है आसंका है कि देश के महामही मराश्टपती परधान मंत्री समय देश के कई गन्यमान भी इसका आनंद नहीं ले सकेंगे दरसल बारिस नहीं होने करन पुरवांचल के धान का कड़ोरा कहे जाने वन जगदीसपूर में इस बरस एक सो से डिर सो एकर में ही खेती हुई है लगातार बारिस नहीं होने करन फसल का लुकसान हुआ है जिस समय धान की बालियां लाल होकर जुक जाती थी या धान कटाई के त्यारी होती थी उस वक्ते खेतों में कतरनी धान हरे हरे या कई खेतों में अब तक बालियों के फल भी नहीं फूट सके हैं लिहाजा किसान परिसान है जिले के जगदीसपूर सुल्तान गंज वस सनहौला में धान की बहतर पैदावार होती थी इसके लिए भागलपूर को खास परसिद्धी मिली है यहाँ के कतरनी की खास खुसूआ मौलिक्ता को देखते हुई भरात सरकार ने 2017 में इसी जियाई टैग पर दान किया था 2020 में कतरनी धान की खेती 1401 में की गई थी इस वर्स महज 50-60% धान की खेती हो सकी है किसानों से बात करने पर बताया कि हर वर्स के मुकाबले इस वर्स पैदावार बहुत कम होने वाली है कई किसानों ने करज लेकर खेती की थी उनके सामने अब करज जुका पानी के भी समस्या आ जाएगी ठंडा अशर पड़ा सब चिज गाई दखते ना इस इसाज ही है तेकिए इस सुग गिया अभी पकने में और सुखेगा इस वर उपज नहीं पाएगा इस वर कितना कम पाले तो जाता चासाथ कुंटल पर्ति बिगा होता था लेकिन इस बार तो लगता है तीनों चार जगदीसंपुर्ण के कमाई का जरिया Def一下ный नहीं बताया कि इस वर्स मौसम ने साथ नहीं दिया और इस बार कम होगी दान भी पकने लगता था लेकिन अभी तक हरा भरा ही है कर्ज लेकर खेती किये थे हम लोग खेती परी निर्फर हैं हर बार देश के गनमानने लोगों को चूड़ा भीजा जाता था लेकिन इस बार लग रहा है कि यहां का चूड़ा नहीं पहुँच पाएगा मकर संकरांती तक तयार होगा तो इस बार स्वाद भी सही नहीं होगा जगदीसपूर इलाके में कतरनी धान की खेती के बाद वहां के ही चावल वा चूड़ा मिलो में धान से चूड़ा बना कर पैकिंग कर बजारों में भेजा जाता है इस वर्स मिल तक धान नहीं पहुँच पाने करन कुछ मिल बंद पड़ चुके हैं तो कुछ मिलों के प्राने धान और दूसरे राजियों से मंगवाय जा रहे धान से चूड़ा तयार किया जा रहा है चूड़ा मिल संचलक अर्विंद कुमार सा ने बताया कि 75% मारा हुआ है हम लोग बंगाल से धान मगा कर तयारी कर रहे है जबकि हमारे जगदिसपूर में इसकी बहतर पैदावर होती है इस बार इस्तिती पहले के मुकाबले बिप्रीत है कतरनी चावल और चुड़ाय किमत पिछले वर्स से अधीक हो चुकी है बिक्री भीजबर्स कम होगी मकर संग्रानती तक इसकी किमत में और बढ़ोत्री होगी खाली कतरनी क不षब फिर उतनल महिं चुदा इस वार इस समय में करतेतै इस बार नहीं करatura है ब हर इस घाल में सुरू दिसंबर में लास्ट नोमबर में दान आता था लेकिन इस बार इस भार कुछ लेट उपा होगा तो लेट नहां आएगा तो मिल जो चलना चाहिए था इस आफ से लुकसान तो नहीं लेबाद है मिल का कॉस्ट है और प्लस लागत लगाती है मिल में वो तब की बार नहीं उठने वाला है तो तयारी किस तर है सोरी है तो तयारी बहार से मंगा रहे हैं तयारी कहा हो रहा है तयारी कहा हो रहा है अज़री बार नहीं परजना चाहिए तो परजनान के लिए जाना जाता है वहीं इसी छेतर में गरूरों को गोली से भी मारा जा रहा है ताजा मामला भागलपूर के नाथनगर के बलखोरिया पंचैट के राजपूर का है जहां घायलवस्था में गरूरों को देखा गया जिसे ग्रामिनों ने रसी बांध कर अपने संदच्छन में रखा ग्रामिन विकास यादब ने बताया कि देर संधिया हमारे खेत में अचे तवस्था में एक बड़ा सा पच्छी पड़ा हुआ पाया गया इसके बाद हम लोग पूरे ग्रामिन वहां देखने गए तो बड़े बुझदुक ने बताया कि है गरूर पच्छी है हम लोग उसे उठा कर अपने घर के पास ले आए और इसी रसी में बांध कर रखे है हम लोगों ने इसका प्रात्मी कुपचार किया है ताकि कोई इसको लेकर ना जा सके मधुसुतनपूर ओपी थाना को सूचना दे दी गई है विकास यादब ने बताया कि कुछ ग्रामिन बोल रहते इसे काट कर इसका मास खाएंगे लेकिन हम लोगों ने बिरोध किया और इसे सुरच्छित रखा जब घायल गरूर को ध्यान से देखा गया तो वह पूरी तरह घायल था गौर से देखने पर इब परतीत होता है कि किसी ने इस गरूर को एयर गर्ण से मारा है और यह घायल अचे तवस्था में पड़ा था पत्रकारों के माध्यम से वन जीब संद्रचन प्तादिकारी को फोन कर्द सुपूर्द कर दिया गया भागलपूर के पुलीस जिला नौगच्छिया में सराब की होम डिलिवरी करने वाले यूबक को कदवा थाना चितर की बालू घार स्टाडक पर सगन चेकिंगा भिहान कदरा पकड़ा गया जाच कदरान यूबक की मोटर साइकल की डिक्की से एक बिदेसी सराब की बोतल बरामद हुई पूछताच के बाद गपतार यूबक अलोक कुमार ने घर में और सराब होने की बात कही जहां से पुलिस ने चार बोतल बिदेसी सराब बरामद किया वहीं दो देसी कटा, चार गोली, बिंडो लिया और मोटर साइकल पी पुलीस ने बरामत की है पुलीस को गुप सुचना मिली थी कि युवक पकड़ा बासा से ठाकुर जी कहचारी टोला सराब की डिलिवरी करने जा रहा है सुचना पर पुलीस ने चेकिंग लगाया और सराब की होम डिलिवरी करने वाले युवक को पकड़ लिया गया साथ इन्होंने चेकिंग लगाया तो फिरे जो है पंकरज कुमार अलोक और पंकरज कुमार इसकी गिरफतारी है भी चेकिंग करना तो चेकिंग करना में उनके गारी से सराब का बोतल मिला डिकी से 750 एमिल का एक बोतल मिला पूस्ताच करने पे उनके निशान दही पे उनके घर से दो देशी कट्टा चार जिन्दा गोली एक बिंडोलिया और 750 एमिल का तीन बोतल और 375 एमिल का एक बोतल सराप राप्त पर यह हमनों के पास प्तानकारी पहले से भी थी कि हम डेलिवरी कर रहा है सोचना पुक्तार मीते ही करवाई की गई है अब लोग इसके खिलाब जो है एस पेडी ट्रैल भी चलाएंगे सजा भी दिलाएंगे और अच्छी कुपलवदी है जो चेन होता है ब्रेक करने का जो शप्लायर है या जो डेलिवी करता है तो अच्छी कुपलवदी है यह इस टीम में हमारे जोगी पदादिकारी थे ताना पढ़ारी है तो अनिक और विदास है पिट्री सी कृष्न कुमार सिंग है और आजम पुलिस सभी को रिवाड भी दिया गया है मेरे गोरे दूसरा एक इसमाइलपूर में क्या था एक राहूर कुमार है वो अपना जमीन इसके केस का वादी है विद्यारंद राय को जमीन वो बेचा था बाद में जमीन का कीमत बढ़ गया तो बोला और हमें अधिक पैसा चाहिए पैसा देने और समर्था चताने पर यह जो रहूर कुमार है विद्यान राय घर पे जाकर के फाइरिंग किया गाली गुपता किया बोला यह तो दी हमें बढ़ाव पैसा और इस्टाथ दो उसी पे फिर पोलीस सुचना पर पहुची तो आप पबलिक उसको पकर करके सुपूर्द किया पोलीस को और जो आम्स था एक कट्टा दिसी और खोखा गोली और मोटर सहाइकिल उसको सुपूर्द किया पोलीस को इसकी जाच अलोग कराएंगे इसमें स्ट्पो जाएंग गटना सप्राव परविचन करेंगे साक्ष के आलोग में अलगतर करवाई की जाएगी भागलपूर के लोधी पुरिष्थित सहारा वृद्धास्रम में मानुमाधिकार संदरच्चन एंड एंटी करप्सन ब्यूरो के बैनर तले मेडिकल परिच्छन सिविर का आयोजन किया गया सिविर का उद घाटन समाजिक सुरच्चा को सांकी सहायक निसक विकास कुमार समाज सेविव बिजय यादव पुरू जिपस दस्ते अरविन मंदल डॉक्टर आसिस कुमार डॉक्टर सतीस कुमार डॉक्टर राकेस चा ने दीपरज लिद कर किया इस दुरान सिविर में बिभिन रोगों से ग्रसित दरजनों वरिद्धों की जाच काडिलोजिस्ट डॉक्टर आसिस कुमार के नेतरूत में की गई और जाचो परांत उन्हें निस्सुलक दवाई भीवी तरित की गई सिविर में आगंतिकों को अंगवस्तरू पौधा देकर स्वागत किया गया उद घाटल के बाद काडिलोजिस्ट डॉक्टर आसिस कुमार नेतर रोग बिसे सग्गे डॉक्टर राकेस चा द्वारा जरुत मंदों का संबंधित बिमारी की जाच की गई सुबह आट बे से दोपार बाला बजे तक चले सिविर में आसपास की लोग भी अपनी जाच कराने पहुँचे वहीं सिविर में समासी बिजय यादव योंपुर्व जिपसदस्य अर्विन मंदल द्वारा जरुत मंदों को साड़ी और ठंड से बचाब के लिए कंबल भी बाटे गए मौके पर विद्धा स्रम के कर्मियों के लाबा मानमधिकार संद्रचन एंटी बिरो की परसिडेंट अमीता कौसिक संधिया पांड़ी समासेवी तरुन घोस मौजूद रहे कारिकरम की अधिचता कर रहे सवालिक सुरच्छा को सांग की सहायकनिसक विकास कुमा की परसिडेंट को धन्वा दिया और आजवन की सफलता के लिए रास सरकार और बिफिन योजनाओं का समुछित लाब मोहिया करानी की बात भी कही स्वास्थे कैम और्गनाईज करवाया था जिसमें की सभी विरिजनों की बेसिक जो समाने स्वास्थे जांश होता है रूटिनल चेक अप किया जाता है और उसी के नुरूप के दिने बीपी, सुगर, फीवर, खांसी जो खाम उस तरीके की कोई भी इस रूपाय जाता है तो उनको यहां पर निशुल्प जो है दवाई दी जाती है और चेक अप किया जाता है यहां किलाबों को और यदि उनको कोई ऐसी समस्था डाइगनोज होती है जिससे मतलब कि उनको हॉस्पिटल लेके जाना है तो फिर उन्हें उसी के अनुरूप जो है एक रेगुलर ड किला में जो है विर्जन है जिनको उनके बच्चों ने सहारा नहीं दिया है तो उनको यहां पर हम लोग निशुल्क रखते हैं और कोशिश करते हैं कि उन लोगों को सभी बेसिक बुनियादी सुईराइं भीहार सरकार द्वारा दिया गया जैसे कि रहना खाना चिकित्सा और सभी तरीके के हम लोग यहां पर एक्टिविटी भी कराते हैं उनको ताकि वो अपने यहां घर जैसा बिलकुल उनको फील कराते हैं ताकि वो एक समान पूरुप जीवन जो उनको मिलना चाहिए था उसको हम उनको परदान कर सकें और जिंदगी के अंतिम छोर में वो क्या पाए से राजाए तो क्या पाए क्या लगा माहल से आज यहां पर बिरिजन काफी खुश होते हैं कि उन्हें इकने सम्मान पूरुप तरीके से रखा जाता है